प्रपु येशु के सामर्थी नाम में, प्यारवाब सभी का आज की इस हाउ टू बी विक्टोरियस, वीजेता कैसे बने, बाइबल के दूसरे भाग में स्वागत है, परमेश्वर का हम धन्यवाद करते हैं, आज ये मौका परमेश्वर नहमें दिया, कि हम मिलकर परमेश्वर के वचनों से कुछ सीख पाए, आए हम प्यारो दूआ में जाए, परमेश्वर की सहायता माँगे, और उसके बाद हम आज की बाइबल स्टरी से जो प्रभु में सीखाना चाते हैं, सीखेंगे, आए परातना करें, प्यारे परमेश्वर पिता, येश विजेता कैसे हम बन सकें, परमेश्वर आपकी आत्मा के द्वारा हम से व्यहवार करें, जो लोग अपने जीवन में हार के दोर से गुजर रहें, परिस्तिती से लड़ लड़ कर ठक गए हैं, हत्यार डाल दिये हैं, नीरास है, डिप्रेस हैं, परमेश्वर हम बिंती करते हैं, आज आप उनको उठाएं और विजेता बनाएं परमेश्वर, येश्व मसी के नाम संप्रातना करते हैं, हम सभी के साथ बात करें, हमार ये दुआ येश्व मसी के सामर्थी नाम में हैं, आप कबूल करें प्यारे पिता, आमेन, आमेन, प्यारो हम आज की इस बाइबल स्टरी में आगे बढ़े उससे पहले लास्टाइम जो पहले भाग में हमने सीखा था कुछ सेकंड्स लेकर उसका हम रिवीजन करना चाहते और उसके बाद हम आज जो प्रभु में सीखाना चाहते उसमें आगे बढ़ेंगे इस सीरीज का हाउ टू बी विक्टोरियस वीजेत कैसे बने इस सीरीज का जो पहला भाग था जो लास्टाइम हमने सीखा था वो था मन को कच्चा न होने दे मन को कमजोर न होने दे हमने सीखा था प्यारो हमें अपने मन को संभालना है ताकि तकलीफों के समय परिस्थिती जब बिगडी हुई हो युद्ध के समय हमारा मन प्रश्रा निर्बल नहों जाए प्यारों प्यारों हमने देखा था एक पलिस्ती योद्धा कदावर योद्धा गोलियात इसराइल लोगों को चुनोती देता है उपर से नीचे तक सस्त्रों से सजीत था और जब उसने चुनोती दी इसराइल लोगों के मन कच्छे हो गए लेकिन वहां पर एक व्यक्ति दावद ऐसा था इस सत्रों को देखकर उसने अपने मन को कच्छा नहीं होने दिया वो लड़ने के लिए तैयार था प्यारों हमने सि बड़ा सत्रों हो दाहुत के समान हमें हमारे मन को कच्छा नहीं होने देना है हमें लड़ना है प्यारों कि सत्रों से भी सामर्थी जो है वो हमारे पास है और वो हमारा चिंदा खुदा है हाललुया हमने देखा था रॉबर्ट लॉस के पिता ने सिर्फ जब रॉबर्ट ल बड़े होकर परमेश्वर की महिमा के लिए आफ्रिका में बड़े मिस्नेरी बने सासो सासो स्कूल स्थापिट की यह उस्पिटल बनाए यूनिवर्सिटी भी उनके नाम से रखी गई क्यों क्योंकि उनके पिता ने अपने मन को कच्चा नहीं होने दिया दुख के समय हमने द दिया कम जो नहीं होने दिया और अपने वीजय को उसने देखा चंगाई को उसने देखा हमने देखा था यूससफ के विसे में उसे खड़े में डाल दिया गया गुलामी में बेच दिया गया जेल में भी वो गया लेकिन उसने अपने मन को कच्चा नहीं होने दिया कम जो नहीं होने दिया, वो द्रीडे रहा कि प्रभू ने मेरे विश्य में जो बताया है, वो पुरा करकर ही रहेगा, और आखीर में उस अपने वीजय को देखा, प्यारो हमने देखा था कि सबसे अधीक हमें अपने मन की रक्सा करनी है, आज प्यारो हम इसी सीरीज, वीजयता कैसे बने, इसके दुसरे भग में जाना चाहते हैं, उससे पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, प्यारो कुछ लोग कमेंट में आपकी प्रातना बिंती लिखते हो, प्लीज कमेंट में ना लिखे, आप जरूर कॉल करिए, इस नंबर पर आपको स्क्रीन पर ये दिख रहा है, प्यारो, ये नंबर आप प्लीज नौट कर ले, और कुछ भी आपकी तकलीफ है, आपके युद्धो में हम आपके साथ खड़े रहना चाहते हैं, आपके लिए दुआ करना चाहते हैं, ताकि आप वीजय वन्त हो, प्यारो, इस नंबर पर आप जरूर हमें क कर सकते हो, आए प्यारो, आज की स्टडी में हम आगे बढ़े, हाउ टू बी विक्टोरियस, वीजय ता कैसे बने, इसका दूसरा भाग है, उसका सिर्सक है, यह गलती कभी ना करना, आज एक गलती के विसे में हम सिखना चाहते हैं, प्यारो, जिसके विसे में हमें सावद रहना है, प्यारो, यह गलती हमें पराजित कर सकती है, यह गलती हमें वीजय से परे रख सकती है, प्यारो, आए हम पहला समुएल, उसका सत्रवा दियाए, और उसकी पहली आयत पड़े, अब पलिस्तियों ने युद के लिए अपनी सेना को इखठा किया, और यहुदा दे दूसरी आयत हम पड़ना चाहते है, पहला समुएल, उसका सत्रवा दियाए, और उसकी दूसरी आयत आये मिलकर पड़े, और साउल और इसराहिली पुरूसों ने भी इखठे होकर एला नाम तराई में डेरे डाले, और युद के लिए पलिस्तियों के विरुद पांती बां लोगों ने भी डेरे डाले, और उनके सामने युद के लिए वे भी तैयार हो गए, प्यारो ये दोनों आयत, पहली आयत और दूसरी आयत के बीच एक बड़ी गलती छिपी है, प्यारो, जिसको आज हम देखना चाहते हैं, और हम सहबत रहेंगे कि ये गलती हम ना करें, प सबसे बड़ी गलती ये थी कि वो युद के समय सहाईता मागने परमेश्व के पास नहीं गया, पलिस्तियों ने डेरे डाले, वो युद के लिए तैयार थे, यहां सावल और उसके साथ जो लोग थे, वे भी तैयार हो गए, एक स्टेप मिसिंग है, पहला जो स्टेप है, वो यहां मिसिंग है और वो है परमेश्व के पास जाना, परमेश्व की सहाईता मागना, सावल की सबसे बड़ी गलती ये थी कि उसने सर्व प्रथम परमेश्व के पास जाकर उनकी सहाईता नहीं मागी प्यारो, सावल प्यारो इस लड़ाए में बेबस था, लाचार था, क्योंकि उसकी सहाइता करने वाला परमेश्व ही उसके साथ नहीं था क्योंकि वो परमेश्व के पास नहीं गया परमेश्व की सहाइता नहीं मागी क्योंकि मन कच्छे हो गए क्यों वो डर गए इस योध्धा को देख कर क्योंकि उन्होंने परमिश्वक के पास नहीं जाने की बड़ी गलती की थी प्यारो हमें सावद रहना है अगर हम हमारे जीवान में जो युद्धों से होकर गुजर रहे हैं उसमें वीज़ई को देखना चाहते है सर्व प्रथम जब भी आपके जीवान में समस्या आए तकलीफ आए दूख आए परेसा नहीं आए सर्व प्रथम परमिश्व के पास जाना है उसकी सहाईता मागनी है एक परिवार में गए एक जवान लड़के एक जवान लड़का जो मैरीड था उसके पारिवारिक जीवा में बहुत बड़ी समस्या आई पारिवार पूरा बिखर चुका था और वो भी मेंटली बहुत ही डिप्रेस था और ऐसे समय में परमिश्वरा में वहाँ पर ले गए हमने उनके साथ बैठ कर उनकी हर एक बातों को सुना और हर एक बातों को सुनकर फिर हमने उनके लिए दुआ करवाई और एक महत्वपूर्ण बात उनको हमने बताई हमने बताया अगर इस परिस्थिती में आप वीजई को देखना चाहते हो आज से एक बात जो आपको करनी है वो यह है आप प्रभु के चरनों में जाया करें आज से एक नई सुरुआत करें परमिश्वर को अपने चीवर में आमन्त रिट करें उसकी सहायता मागे और परमिश्वर इस यूद में आपको वीजई देगा आपको पता है उसने क्या कहा पूरी कथा करने के बाद पूरी बात समझाने के बाद जब हम वह से खड़े हो रहे थे हमने फिर से उससे रिमाइंड करवाया जो बात हमने कही है बूलना नहीं बहुत महत्वपूर्ण है उन्हों ने कहा उंक्खा जवाब दा वो सब तो ठीक है लेकिन मेरी समस्या का समाधन कब होगा कभी इस परिस्थिती को मैं बदलती हुई देखूंगा हमने बोला वोई ही तो हम आपको बता रहे हैं आपके हाथ में हम चावी तो दे रहे हैं आपको हम यही तो कह रहे हैं यह चावी को घुमाना यह ताला खुल जाएगा यह महत्वपूर्ण बात अगर आप नहीं करते आप अपने चीवा में कभी वीज़ई को नहीं देखोंगे वो अपने प्रस्तों के उपर ज़्यादा फोकस्ट था उससे सिर्फ अपनी समस्या दिखाए देती थी हम जो समाधान बता रहे थे हमने जो महत्वपूर्ण बात बताई उसके विसे में वो गंबिर नहीं था प्यारो यह हो सकता है हम हमारे समस्या में इतने घिर जाए कि इस महत्वपूर्ण बात को हम ना करे परमेश्व के पास जाके उसकी सहाइता नहीं मागने की कलती हम ना करे प्यारो समस्या से जब घीरे हुए हो प्यारो सर्वप्रथम हमें परमेश्व के पास जाना है वो बाहिस सामने बता है वो सब तो ठीक है वो ठीक नहीं है अगर हम प ही देखेंगे प्यारो कई बार जो महत्वा पूर्ण है उसे हम कम महत्वा देते और सिर्फ अपने समस्याओ के और प्रस्टों के विसे में ही वो लड़के के समान सोचते रहते प्यारो जब युद्धों से गिरे हो ये महत्वा पूर्ण कदम लेना मत भूलना परमेश्व के पास जाकर उसकी सहाइता मागना मत भूलना अगर प्रभू के पास जाकर पहले ही आप उसके चैनों में बैठकर उसकी सहाइता मागते हो साउल के समान आप लाचा नहीं रहोगे साउल के समान आप डरोगे नहीं दाउत के समान आप विजएवंत बनोगे हाललुया प्यारो हम आपसे पूछना चाहते है क्या आप जीवन में युद्धो के समय सबसे पहले प्रभू के पास जाते हो अपने आपसे पूछे जब समस्य आती है क्या मेरे प्रस्तनों में मैं इतना डूब जाता हूं बस उसके विसे में सोच सोच करता हूं और यहां वहां मेरी नजर दोड़ाता हूं यहां वहां दोड़ता हूं और प्रभू के चरनों में जाकर उसकी सहाईता पाना मैं चूग जाता हूं कहीं मैं ये बड़ी गलती तो नहीं कर रहा है जो साउल ने की क्या सबसे पहले आप रभू के चर्णों में जाते हो प्यारो अगर नहीं जाते हो तो बहुत बड़ी दुखी बात है आप सबसे पहले सहाईता के लिए किस के पास जाते हो कहां दोड़ते हो प्रभू के पास या कहीं और अपने रिलेटिव्स के वहां डॉक्टरेल्स के वहां प्यारो आप कहां दोड़ते हो सबसे पहले जब आपके जीव में समस्य आती है साउल ने जो बड़ी गलती की हमें नहीं करनी है सबसे पहला महत्वपूर्ण खदम उसने नहीं लिया प्रभू के पास जाकर प्रभू की सहाइता उसने नहीं मागी प्यारो इस से पहले बड़ी-बड़ी लड़ाया साउल ने देखी थी लेकिन उसमे उसने विजवयो को भी देखा था क्यूंकि तब साउल युद सुरू होने से पहले ही परमिश्वर की सहाइता पाने परमेश्व के पास जाता था पहले जाता था प्यारों साउल प्रभु की सहायता पाने के लिए आए वच्छन से हम देखे पहला समुएल तेरवाद दियाए मिलकर हम पढ़ना चाहते है इस आयत को और पलिस्ती इसराइल से युद्ध करने के लिए खटे हो गए अथा तीस हजार रत और छे हजार सवार और समुद्र के तीर की बालू के किनकों के समान बहुत से लोग इखटा हुए यहाँ साउल के सामने जो सेना थी प्यारो वो छोटी नहीं थी यहाँ पर लिखाए तीस हजार रत थे छे हजार सवार थे और समुद्र के तील की बारू के समान रेद के समान धेड़ सारे लोग थे लेकिन यहाँ पर साउल ने क्या किया था यहाँ पर लिखाए पहला समुईल उसका तेरवा दियाए और उसकी बारह वियायत में आये मिलकर पड़े साउल की सबसे बड़ी चिंता थी क्या थी आये पड़े तब मैंने सोचा कि पलिस्ती गिलगाल में मुझ पर अभी आ पड़ेंगे और मैंने यहवा से बिंती भी नहीं की है प्यारो साउल की यह बड़ी चिंता थी कि यह सत्रू आकर खड़ा है युद होने बाला है और अभी भी मैंने प्रभू से सहायता मागी नहीं है मैं प्रभू के चल्नों में नहीं गया मैंने प्राथना नहीं किये क्या प्यारो युद के समय ये आपकी चिंता रहती है समस्या जब सामने खड़ी हो आपके मन में कौनसी चिंता सवार रहती है कैसे बाहर आओंगा किस के पास जाओ कहां से सहायता मागो कहां से पैसो की व्यवस्था करो ये चिंता आपके मन में घुमती रहती है कि आपके मन में ये बात आती है कि मैंने अभी तक प्रभू के पास जाकर प्रभू की सहाईता नहीं मागी ये चिंता आपके मन में रहती है प्यारो कि मैं प्रभू के पास कब जाओ और कब प्रभू की सहाईता मागू ये सावल पहले ये सावल था प्यारो इसके मन में ये चिंटा रहती थी मैंने प्रभु की सहाईता मागी नहीं है ये जो यूद हुआ प्यारो उसकी एक खास्यत थी इसमें आयम ये वच्छन को पड़े पहला समोयल उसका 13 वाद्यार और 22 वियाद सो यूद के दिन सावल और योनातान के साथियों में से किसी के पास न तो तलवार थी और न भाला था कि वो सावल और उसके पुत्र योनातान के पास रहे किसी के पास साउल और उसके पुत्र के सिवाई किसी और के पास बाला या तल्वार नहीं था इनव हत्यार भी नहीं थे लेकिन इस युद में परमेश्व की सहाइता मागने के लिए जब साउल परमेश्व के पास गया प्रभू ने उसे वीचे दिलाया था साउल ने प्रभू से सहाइता मागे थी आये इस आयात को हम मिलकर पड़े क्या कहा था साउल ने क्या किया था साउल ने पहला समयल चाउदवा दिया और 37 आयत तब साउल ने परमेश्वर से पुछवाया कि क्या मैं पलिस्तियों का पीछा करू क्या तु उन्हें इसराहिल के हाथ में कर देगा प्रभू की सहाइता मागने के लिए प्यारो साउल परमेश्वर के पास गया प्रभू से पुछता है प्रभू क्या पीछा करो क्या यूद करो क्या तु प्रभू तु मुझे विजए देगा क्या प्रभू के पास जाकर सहायता मागते हो प्रभू से पुछते हो प्रभू ये युद में मुझे कैसे लड़ना है तू मुझे बता इस समस्या को कैसे मुझे सुल जाना है प्रभू तू मुझे बता अगर सहायता मागोगे तो मिलेगी प्यारो प्रभू के पास नहीं जा वीजे नहीं पाएंगे साउल प्रभू से पुछता है प्रभू मैं क्या करू आप भी पूछे प्यारो यूद के समय में तकलीव के समय में समस्या के समय में प्रभू तू मुझे बता कैसे मुझे समस्या से बाहर आना है और प्रभू आपको जरूर बताएगा वीजे का रास में भी प्रभू ने उसे विचे दिया आये इस आयत को मिलकर पड़े साउल के विशे में लिखा है पहला समुएल अध्याइच चौदा 47 आयद जब साउल इसराइलियों के राज्य में स्थीर हो गया तब मुवाबी अमोनी एदोमी और पलिस्ती अपने चारों के सब सत्रों स और सोभा के राजा हो से लड़ा और ध्यांत से सुनिये जहां जहां वो जाता शाय पाता था आललूया पहले साउल प्यारों नीज सहाइल लाचार और बेबस राजा नहीं था जो आज हम देख रहे हैं वैशा नहीं था पहले विजय व onu जाता था वो विजय готов पाता क्योंकि वो पहले एक important कदम एक important step लेना नहीं चुकता था प्रभु की सहायता मागने का प्रभु के चर्णों में जाने का और इसलिए वो जहां जाता था वो बीचे बंत बंता था अगर आप अपने जीवन में हार को देख रहे हो सोचे कहीं ये गलती तो हमने नहीं किने जो सबसे पहले हमें उठाना था प्रभु के पास जाकर उसकी सहायता में मागी किया प्यारो प्यारो अक्सर सबसे बड़ी गलती लोग यही करते है कि यूद के समय तकलीफ और समस्या या परेसानिया आने पर परमेश्वक के पास जाना ही बुल जाते है या तो जान बड़ी हार को देखते हैं प्यारो क्या हम ऐसे लोग है जो परमेश्वक के पास नहीं जाते हैं हमें लगता है वह तो ठीक है चलता है अब दुवा बुवा बाद में करेंगे पहले यहां वहां सहायता मागने के लिए प्रत ना करते हैं आपके हरी प्रत ना वेर्थ जाए अगर आप प्रभू के चर्णों में पहले नहीं जाते हैं प्यारों कुछ लोगों के विसे में आपको बताना चाहते हैं उन्होंने अपने जीवन में जो संगर्स थे युद्ध थे उसमें परमेश्वक को साइड में रखा उन्होंने यह माना कि बहिए हम काफी हैं हम बड नहीं लिया उसमें से एक थे टैन क्रेडो नेवेस यह ब्राजील के प्रेसिडेंट हो गए प्यारों और एक प्रेसिडेंशल इलेक्शन में उन्होंने यह स्टेट्मेंट दिया कि अगर मुझे पांच लाख वाट मिल गए तो परमेश्वर भी मुझे प्रेसिडेंट बनन से रोक नहीं सकते हैं उन्होंने का मुझे मेरे यूद में ये चुनाओं में प्रभु की जरूरत नहीं है उसकी सहायता की जरूरत नहीं है एक बार पांच लाख वाट मिल गए मुझे प्रभु की सहायता की जरूरत नहीं आप जानते हो क्या हुआ इस टैन क्रेडो नेवे पाँच लाख वोटों से जीत गए उनको पाँच लाख वोट मिले लेकिन वो प्रेसिडेंट नहीं बने क्यों आपको पता है उनके प्रेसिडेंट बनने के एक ही दिन पहले उनको बुखार आया और बुखार के कारण उनकी मृत्य हो गई प्रभु को उसकी सहाईता को बाजू पर रखा उन्होंने माना मैं काफी हूँ और एक बड़ी कहीमा तुने चुकानी पड़ी प्यारो परमेश्व को बाजू पर रखकर आप आपके चीवन के संगरसों में परिस्थित्यों में तकलीफों में युद्धों में कभी भी विज जेवन्त नहीं हो सकते आपकी गिंती गलत पड़ेगी अगर आपके साथ प्रभु नहीं है दूसरी एक बड़ी एक्ट्रेस हो गई मैरलीन मन्रो परमेश्व के दास बिली ग्रहम खुद उनके पास गए प्रभु का सुसमाचा लेकर उन्होंने सुना भी और फिर उनका जवा मुझे तुमारे येश्व की जरूरत नहीं है मैं काफी हूँ मेरे जीवन में जो भी तकलीफ है परेशानी संगर्स है मैं उसमें अकले ही लड़ लूँगी मुझे येश्व की जरूरत नहीं है प्यारो ये कहने के एक ही सब्ता के बीतर ड्रक्स के ओवर्डोस के कारण इन क्योंकि इन्हों ने ये माना कि मुझे प्रभु की सहायता की कुछ जरूरत नहीं है, मैं मेरे युद्धों को खुद लड़ सकती हूँ, जब लड़ना पाए, ड्रक्स पीने लगे, और ड्रक्स के ओवर्डोस के कारण एक ही सप्ता में की मृत्य हो गए, दूसरे एक व्यक्त इसी बड़े फैमस थॉमस एंड्रूस, बड़ी सीप मेकर कंपनी में, सीप बिल्डर थे वो, और एक बड़ा सीप डिसाइन किया जिसको हम जानते टाइटेनिक, और इंको अपने सीप बिल्लिंग जो कैपीबिलिटी थी, काबेलियत थी, उसके उपर इतना भरोसा था, रहे थे जैसे मुझे प्रभू की सहायता की जरूरत नहीं है, मैं मुझे परमिश्र से इस सीप के लिए सुरक्सा मागने की जरूरत नहीं है, मुझे मेरी काबलियत पर बरोसा है, ये नहीं डूब सकता अगर प्रभू भी इससे डूपाना चाहे, और प्यारो ये जहाज, जो कभी भी नाडूबे ऐसा बनाया गया था प्यारों इतियास में गवाई गवाई दी गई ये घटना बड़ी दूर घटना बनी ये जहाज 20 समुद्र में डूब गया और कई लोगों को अपना जीवन गवाना पड़ा प्यारों ये लोग थे जिनोंने प्रभू से मुढ प्रभू तेरी सहायता की हमें कोई जरूरत नहीं है हम हमारे जीवन के युद्धों को लड़ सकते हैं हमें आपकी सहायता की कोई जरूरत नहीं है जो साउल ने गलती की इन लोगों ने की और बड़ी भारी की मत उनको चुकानी पड़ी प्यारों हमें अगर परमेश्वर स मुह मोड़ते बड़ी भारी की मत चुकानी पड़ सकती है किया आप अपने युद्धों के समय में बीमारी के समय में आपकी पारिवारिक समस्याओं के समय में जब आप करजे से ओकर गुजर रहे हो तब जब छुनोतियों का सामना कर रहे हो तब जब भविश्या आपको अं जेवंद मनाएगा अगर नहीं जाते अब बड़ी गल्ती करें हो प्यारों परमेश्व से मुँख मोरने की गल्ती बहुत गंबीर परिणाम ला सकती है प्यारो साउल ने परमेश्वक के पास ना सिर्फ ना जाकर एक बड़ी गलती की थी लेकिन उससे भी बड़ी गलती उसने यह की कि वो मनुश्य के पास सहायता मांगने के लिए गया उसने डिंडोरा पिटा की जो मुझे सहायता करेगा इस बड़े गल्याद को ये खदावर सत्र को जो हरा देगा उसके लिए क्या किया जाएगा पहला समोयल सत्रावाद यह 25 में आद कहती है और जो कोई उसे मार डालेगा उसको राजा बहुत धन देगा अपनी बेटी से बेहा करवाएगा और उसके पिता के घराने को इसरायल में से स्वतंतर कर देगा इतना इतना ही नाम मिलेगा मतलब उसकी आसा मनुश्य से थी वो मनुश्य की और अपनी नजर लगाए हुआ था कोई खड़ा हो और मुझे सहायता करे उसकी सहाय उसकी नजर स्वर्ग से मिलने वाली सहाय की और नहीं थी प्यारो कि आपके युद के समय में आपकी समस्या से आप जब खीरे हुए हो तब आपकी नजर मनुश्य के तरफ होती है ये मुझे मदद कर देगा हाँ इसके पास काफी है वो मुझे मदद कर देगा आपकी गिंतिया गलत पड़ेगी प्यारो आपकी नजर स्वर्ग में होनी चाहिए ना कि मनुश्य की और ये साउल ने मनुश्य की और नजर लगाई मनुश्य से सहायता पाने की आसा रखी प्यारो प्रभू का वच्छन क्या कहता है आए मिलकर हम पड़े प्यारो ये साया अध्या 31 में परमिश्य का वच्छन कहता है हाई उन पर अपसोस है उनको जो सहायता पाने के लिए मिश्रक हो जाते हैं लोगों के पास जाते हैं और गोडों का आसरा करते हैं जो रथो पर भरोसा रखते हैं क्योंकि वे बहुत हैं और सवारों पर क्योंकि वे अत्ती बल्वान हैं पर इस्राइल के पवित्र की और द्रिस्टी नहीं करते हैं और न यहोवा की खोज करते हैं प्रभू कहता है अफसोस है इन लोगों को प्रभू अफसोस है कहता है जो लोगों से सहायता पाने के लिए उनके पास जाते घोडों के बल पर आधा रखते पैसों के बल पर आधा रखते बैंक बैलेंस के उपर आधा रखते अपनी पहुँच यहां है वहां है अपनी पहुँच के उपर आधा रखते प्रभू कहता है अब सोस है उनको जो प्रभू के पास सहायता मागने के लिए नहीं गया और दूसरी वैसी और उससे भी घंबिर गलती प्रभू के पास तो नहीं गया लोगों के पास गया सहायता मागने के लिए आए प्रभू का वचन क्या कहता है हम मिलकर पड़े यर्मिया सत्रव है पांचमी अद्याय में प्रभू का वच्छन कहता है यहोवा योंक कहता है शापीत है वह पुरुस जो मनुस्या पर भरोशा रखता है और इसका सहारा लेता है जिसका मन यहोवा से बटक जाता है साउल का मन पहले प्रभू की और था अब लोगों की और हो गया है प्रभू कहता है सापीत है वह मनुस्या प्यारों ऐसा ही एक राजा हो गया आखरी कुछ मिनिट्स हम लेकर पूरा करेंगे आसा जिसके विश्य में लिखा है एक समय इतना भारी युद्ध उसके समय में हुआ आया आयात हम मिलकर पड़े दुसरा इत्या शवद्वाद्या नौवियाद और उनके विरुद्ध दस लाग पूरूसों की सेना और तीन सो रथ लिए हुए जहरा नाम का एक कुछी निकला और मरेसा तक आ गया एक बड़ा युद्ध हुआ कितनी बड़ी सेना थी यहाँ पर लिखा है दस लाग पूरूसों की सेना और तीन सो रथ एक बड़ी सेना थी आसा के सामने तब आसा ने क्या किया आये मिलकर इस आयत को हम पड़े दूसरा हितिया सौदवाद या ग्यारविया तब आसा ने अपने परमेश्वर की योंदोहाई दी कि है यहोवा जैसे तु सामर्थी की सहायता कर सकता है वैसे ही सकती हीन की भी है हमारे परमेश्वर यहोवा हमारी सहायता कर क्योंकि हमारा भरोसा तुझही पर है और तेरे नाम का भरोसा करके हम इस भीड के विरुद आए है हे यहुआ तु हमारा परमेश्वर है मनुस्य तुझ पर प्रबल न होने पाए यह कहता है प्रबो तु हमारी सहाईता है हमारी सहाईता मनुस्य नहीं है दस लाग किसे ना है लेकिन आसा कहता है प्रभू हम उनके आगे निर्बल है, हम सकती हीन है लेकिन तू हमें बद लेने वाला और इस यूद में विजह देने वाला परमेश्वर है अगर इस आसा के समान आपकी द्रस्टी परमेश्वर की और है बहले ही आपका सत्रू कितना बड़ा क्यों न हो आपके सामने जो चुनोती दे रहा है, वो परेशान या कितनी भी बड़ी क्यों न हो प्रभू आपकी निर्बलता में उनकी सामत को परिपूना करेगा आपकी सहायता स्वर्ग से आएगी, बहले ही आप सकती हीन हो बहले ही आप निर्बल हो, प्रभू आपको बल देगा और युद में आपको वीचे देगा आएम पड़े क्या हुआ, जब आसा ने प्रभू की सहायता मागी तब यहां पर वच्चन में लिखा है, मिलकरी सहायत को हम पड़े तब यहुआ ने कुसियों को आसा और यहुदियों के सामने से मारा और कुसी भाग गए, हालेलुया, आपका शत्रु भागेगा अगर आप प्रभू के पास जाते हो आपको लगे परिस्थिती बहुत भारी है, मेरे विरुद जो परिस्थिती खड़ी है मेरा जो सत्रु है, वो बहुत ही बड़ा है उसके आगे मैं बहुत छोटा हूँ, कमजोर हूँ, निर्बल हूँ, सक्ती हीन हूँ क्या करूँ, कुछ पता नहीं चलता प्रभू के पास आए, आसा के सामने दस लाग की सेना थी वो उसके सामने कमजोर हूँ, सक्ती हीन, महसूस कर रहा था लेकिन जब प्रभू के पास गया, वो यूद में प्रभू ने उससे वीचे दिया प्रभू आपको आपके यूदों में वीचे दिलाएगा आसे उसके चर्नों में जाए, उसकी सहाय तमागे यूद कितना भारी है, परेशानिया कितनी बड़ी है, तकलीफ कितनी बड़ी है ये मत देखे, आपके पास जो है, वो जोरावर और सामर्द ही है आपको वीचे दिलाएगा, जैसे आसा को दिलाया आसा के जीवन काल में दुसरी एक लड़ाई हुई, सब आयत मैं नहीं पढ़ूँगा समय बचाने के लिए दुसरा इतिया सोला वादिया, वहाँ पर लिखा इसराहिल के राजा बासा ने यहुदा पर चड़ाई की लेकिन ये बार आसा से गलती हुई, उसकी नजर अब परमेश्व के बजाए लोगों के उपर थी और उसने क्या किया, तब आसा ने यहुदा के भवन और राजभवन से, राजभवन के भंडारों में से चांदी सोना निकाल कर दमिस्क वासी और राम के राजा, बैन हदद के पास दोद भेज कर कहा, तुम मुझे सहाईता कर पहले आसा बड़े वीज़ई को देखे हुए था, क्योंकि वो प्रभू की तरफ से सहाईता पाने के लिए प्रभू के च्छनों में गया था लेकिन ये बार इसने बहुत ही बड़ी गलती की प्रभू के पास न गया, लेकिन एक राजा से धन दौलत भेज कर, सोना चांदी वो भी प्रभू के बंडार में से निकाल कर देकर कहता है, तुम मेरी सहाईता कर और प्यार उसी समय प्रभू का बच्छन उसके पास आता है, तुने जो अपने परमेश्वर यहोवा का बरोसा नहीं रखा, वरन अर्राम के राजा ही पर बरोसा रखा, इस कारण अर्राम के राजा की सेना तेरे हाँ से बच गई है, तुझे हार देखनी पड़ेगी और यही आसा राजा जो एक समय बड़े बड़े युद्धों में प्रभू के उपर भरोसा करता था, एक समय उसके चीवान में बीमारी आई, दुसरा इत्यास, सोलव वाद्याय और बारवियात में लिखा है, अपने राज्य के 29 वर्स में आसा को पाउं का रोग हुआ, औ भी उसने रोगी होकर, यहोवा की नहीं, वईदो की सरन ले, डॉक्टर्स की सरन ले, हम प्यारों डॉक्टर्स और ट्रीट्मेंट दवायों के खिलाफ नहीं है, लेकिन सिर्फ उस पर आधा रखना और प्रभू की सहायता न लेना वो बड़ी गलती है, यासा ने क्या किया सिर्फ डॉक्टर्स के उपर भरोसा रखा, जब उसके पैर में दर्द हुआ, रोग हुआ, वो प्रभू के पास नहीं गया, उसकी सहायता पाने के लिए कहां गया, डॉक्टर्र और वईदो के पास, और उसका परिणाम क्या आया, तेरवयाद, नीदानास सापने राज्य क 45 वे वर्स में मर के अपने पूर्खाओं के साथ सो गया, यही दर्द में उसकी मृत्य हो गया, यही रोग में वो उसको हार देखनी पड़ी, एक समय आसा राजा दस दस लाग की सैना के सामने वीजे इक हो पाता है, और यही आसा राजा, एक और राजा के सामने बहुत हार होती है, अपना जीवान तक वो गवाता है, क्यों? क्या फर्ग था? एक समय था आसा राजा, प्रभु की सहायता पाने के लिए प्रभु के छर्णों में जाता था, और इस जीवान के अंतीम समय में सबसे बड़ी गलती आसा यह खर बैठा, अपने तकलीव के समय में, युद्ध के समय में प्रभु के पास नहीं गया, एक बार कोई राजा से सहायता मागी और एक बार वईतों से सहायता मागी, फिर से प्यारों हम आपको कहना चाहते हैं, परमेश्वर से मुँ मुढने की गलती बहुत गंबीर परिनाम ला सकती, अपने युद्धों के समय म सबसे बड़ी गलती जिसके भी से में हमना आज सिखा कि वो युद्ध के समय सहायता मागने परमेश्वर के पास नहीं गया, लोगों के पास गया और हम आपसे फिर से ये प्रस्ता पुशना चाहते हैं, क्या आप अपने चीवन में युद्ध के समय सबसे पहले प्रभु क के पास जाते हो, या यहां वहां दोड़ते हो, यहां से सहायता मिलेगी, वहां से सहायता मिलेगी, इस विचार में आप सिर्फ उलजे रहते हो, और सबसे महत्वपूना कदम लेना भूल जाते हो, प्रभु के चर्णों में बैठकर दुआ करके उसकी सहायता मागना भूल आप वीजेओ को कभी नहीं देखोगे प्यारो अगर आप वीजेता बनना चाहते हो सब कुछ बाजू पर रखकर छोड़ चाड़ कर पहले ही प्रभू के चर्णों में बैठ जाना प्रभू से कहना प्रभू मैं निर्बल हूँ मेरी समस्या बहुत बड़ी है सत्रू बहुत बड़ा है लेकिन तू मेरी साहिता है तू मुझे बल दे तू मुझे ग्नान दे तू मुझे राश्ता दिखा और प्रभू जरू राश्ता दिखा है प्रभू जरू बल देगा और आपको वीजे बनत बनाएगा Hallelujah is how to be victorious यह गलती कभी ना करना यह गलती को हमें कभी नहीं करना है जो साउल ने की प्रभू की सहायता युद के समय में नहीं माकर आए हमारी आखों को बंद करें प्यारों हम आपसे प्रस्टन फिर से पूछना चाहते हैं आपकी तकलीफ के समय में क्या आप प्रभू के पास जाना पसंद करते हो सर्व प्रथम दोड़ कर प्रभू के चर्नों में जाते हो या जैसे ही आप तकलीफ आती है समस्य आती है सत्र आपके सामने खड़ा होता है आपकी नजर यहाँ वहाँ दोड़ने लगती है कहां से सहायता मिलेगी कौन मुझे मदद करेगा कहीं से मुझे मदद मिल जाए आपकी मदद सिर्फ स्वर्ग से आससकती है पयारो कहीं और से नहीं आप अगर प्रबु के चलनों में नहीं जाते सावल के समान गलती कर रहे हो पयारो आप अपने चीवान में निरास और बेसहाई और बेपस ही रहोगे वीजेयों को नहीं देख पाओगे प्यारो आयास से प्रभू से कह प्रभू मैं मेरे चीवन के युद्धों के समय में सबसे पहले आपके चर्णों में आऊंगा दाउद के समाम प्रभू मैं आपके चर्णों में आकर आपकी सहायता मागूंगा आपके चर्णों में आकर आपसे बल पाऊंगा प्रभू ताकि मैं अपने जीवानों में वीजयों को देख सको जो गलती ब्राजिल के प्रेसिडेंट ने की मैरलीन मन्रो ने की प्यारो जो एंड्रू ने की प्यारो उन्होंने अपने चीवन के संगरसों में से परमेश्वक को बाजू पर रख दिया और अपने चीवनों में उन्होंने इस कल्ती की बड़ी सजा पाई आए प्रभु से कहे प्रभु मेरे चीवन के युद्धों में या नूग्र मुझे दे कि मैं तेरे पास आना न चुकू जब आसा के सामने दस लाग का सेन्य था प्रभू की सहाईता से उसने उसके उपर विजय पाया आपके सामने कितना भी बड़ा सत्रू क्यों न हो जब आप प्रभू की सहाईता मागोगे प्रभू आपको विजय वंद वन आएगा प्यारो आए हम दुआ करें परमेशर हम आपके चन्नों में आते हैं हमें माफी दीजिए अगर ये बड़ी गलती जो साउल ने की वो हमने की है आपकी सहाईता पाने के लिए आपके चन्नों में नहीं आए तो आप हमें माफी दीजिए आप हमें शमा करें आपके बगर हम विजय नहीं पासकते विजय दिलाने वाले आप हो इन सबी लोग जो हमें देख रहे हैं उन्हें शमा करें परमेशर कई बार हमारे प्रस्णों के तले हम इतने दब गए उसके विजय में हमने सोच सोच किया लेकिन ये नहीं सोचा कि इस समस्या से बाहर आने का उपाए तो परमेशर है येश्व मसी है विजय दिलाने वाला एक ही है वो जिन्दा खुदा प्रभू येश्व है हम आपके चर्णों में आना भुल गए प्रभू हमने ये बड़ी गलती अगर किये हमें शमा करें प्रमेशर अगर हमारी नजर मनुष्य की तरफ थी हमारी नजर पैसों के ओर थी हमारी नजर हमारी पहुँश हमारी जो कैपेबिलिटी है हमारी जो काबिलियत है उसके उपर थी हमें शमा करें प्रभू लेकिन आसा नूखर दीजे प्रभू सबसे पहले युद के समय सहायता पाने के लिए आपके चन्नों में आए जैसे साउल सुरुवात के समय में कर रहा था जैसे आसा ने दस लाग का सैन्य सामने देख कर किया हम आपके चन्नों में आए और बड़े विजयों को प्रभू हम देख पाए येशु मसी के नाम से प्रभू अनूखर हम पर होने दीजे इस बात को याद रखे प्रभू फूल न जाए और परमेशर इस बात को जीवान में अमल में लाकर हमारे जीवान में विजयता बन पाए येशु मसी के नाम से अनूखर हम परोने दीजे हमारी दुआ प्रभू येशु के सामर्ति और बड़े नाम से आप कबूल करे आमेन आमेन प्रभू आप सभी को प्यार आसी सीद करें ये बहुत ही महत पर पूना बात है अपने जीवान में इससे याद रखे भूलिये नहीं प्रभू आपको जरूर विजयता बनाएगा आमेन थेंक यू गड़ ब्लेस यू